मन की बात कार्यक्रम में प्रधानमंत्री ने देश के विकास में आत्मनिर्भर भारत अभियान को महत्वपूर्ण बताया। छत्तीसगढ़ में लगातार बढ़ रही है कोरोना मरीजों की संख्या। कल एक ही दिन में डेढ़ हजार से ज्यादा नए मरीज सामने आए। बस्तर की आराध्य देवी दंतेश्वरी माई के नाम पर होगा जगदलपुर एयरपोर्ट का नामकरण। और प्रदेश के गृह मंत्री ने दुर्ग जिले के बाढ़ प्रभावित क्षेत्रों का किया दौरा। रायगढ़ और जांजगीर में भी बाढ़ के कारण निचले इलाके हुए जलमग्न। नमस्कार, आप देख रहे हैं दूरदर्शन समाचार। मैं हूँ अनुराधा दुबे और अब समाचार विस्तार से। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने देश के विकास में आत्मनिर्भर भारत अभियान को महत्वपूर्ण बताया है। आकाशवाणी से प्रसारित मन की बात कार्यक्रम में देशवासियों के साथ अपने विचार साझा करते हुए प्रधानमंत्री ने कहा कि कोरोना संकट के दौर में देश के समग्र विकास के लिए आत्मनिर्भर भारत अभियान की अहम भूमिका है। उन्होंने कहा कि इसके जरिए विभिन्न क्षेत्रों में भारत के उद्योगों को मजबूत बनाया जा रहा है। श्री मोदी ने कहा कि देश में खिलौना उत्पादन के लिए बहुत सी स्टार्टअप कंपनियाँ काम कर रही हैं। पहले भी हमारे देश में स्थानीय स्तर पर खिलौना उत्पादन की समृद्ध परंपरा रही है। उन्होंने कहा कि कोरोना संकट के दौर में कर्नाटक, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु, असम और उत्तर प्रदेश खिलौना उत्पादन के बड़े केंद्र बनकर उभरे हैं। उन्होंने गुरुदेव रविंद्रनाथ ठाकुर को याद करते हुए कहा कि खिलौने ऐसे होने चाहिए जो बच्चों में रचनात्मक प्रतिभा का विकास कर सकें।
और ये अवसर भी है। जब आज से 100 वर्ष पहले असहयोग आंदोलन शुरू हुआ तो गांधी जी ने लिखा था कि असहयोग आंदोलन देशवासियों में आत्मसम्मान और अपनी शक्ति का बोध कराने का एक प्रयास है। आज जब हम देश को आत्मनिर्भर बनाने का प्रयास कर रहे हैं तो हमें पूरे आत्मविश्वास के साथ आगे बढ़ना है। हर क्षेत्र में देश को आत्मनिर्भर बनाना है। असहयोग आंदोलन के रूप में जो बीज बोया गया था, उसे अब आत्मनिर्भर भारत के वटवृक्ष में परिवर्तित करना हम सबका दायित्व है।
उन्होंने देश भर में मनाए जा रहे गणेश पर्व की चर्चा करते हुए कहा कि दो गज की आपसी दूरी और मास्क लगाने जैसे नियम का पालन करते हुए देश के लोग गणेश पर्व मना रहे हैं। इस पर्व के बहाने लोग प्रकृति और पर्यावरण की रक्षा के प्रति भी जागरूक हो रहे हैं। श्री मोदी ने कहा कि भारत में प्राचीन काल से ही पर्वों का संबंध प्रकृति की रक्षा से रहा है।
आयोजन में जिस तरह का संयम और सादगी इस बार देखी जा रही है, वो अभूतपूर्व है। गणेशोत्सव भी कहीं ऑनलाइन मनाया जा रहा है तो ज्यादातर जगहों पर इस बार इको फ्रेंडली गणेश जी की प्रतिमा स्थापित की गई है। साथियों, हम बहुत बारीकी से अगर देखेंगे तो एक बात अवश्य हमारे ध्यान में आएगी, हमारे पर्व और पर्यावरण, इन दोनों के बीच एक बहुत गहरा नाता रहा है। जहाँ एक ओर हमारे पर्वों में पर्यावरण और प्रकृति के साथ सहजीवन का संदेश छिपा होता है, तो दूसरी ओर कई सारे पर्व प्रकृति की रक्षा के लिए ही मनाए जाते हैं।
प्रधानमंत्री ने कहा कि आगामी 5 सितंबर को हम सब शिक्षक दिवस मनाने वाले हैं। उन्होंने कहा कि हम सभी की सफलता में शिक्षकों का योगदान बहुत विशेष महत्व रखता है। उन्होंने युवाओं से कहा कि वे अपने शिक्षकों से मिले ज्ञान और सीख का उपयोग करते हुए नई शिक्षा नीति के माध्यम से देश को आगे ले जाने का प्रयास करें। प्रधानमंत्री ने कहा कि इन दिनों देश के विभिन्न स्थानों पर पुलिस और सुरक्षा बलों के साथ प्रशिक्षित श्वान भी लोगों को अपराध से बचाने में बड़ी भूमिका निभा रहे हैं। उन्होंने कहा कि देश के संवेदनशील इलाकों में अनेक अवसरों पर प्रशिक्षित श्वानों ने अपनी सूझबूझ से बड़ी हिंसक घटनाओं को रोकने में पुलिस की मदद की है।
कुछ समय पहले मुझे देश की सुरक्षा में डॉग्स की भूमिका के बारे में बहुत विस्तार से जानने को मिला। कई किस्से भी सुने। एक डॉग बलराम ने 2006 में अमरनाथ यात्रा के रास्ते में बड़ी मात्रा में गोला बारूद खोज निकाला था। 2002 में भावना ने आईईडी खोजा था। आईईडी निकालने के दौरान आतंकियों ने विस्फोट कर दिया और स्वान शहीद हो गए। दो तीन वर्ष पहले छत्तीसगढ़ के बीजापुर में सीआरपीएफ का स्निफर डॉग क्रैकर भी आईईडी ब्लास्ट में शहीद हो गया था।
श्री मोदी ने कहा कि वर्ष 2022 में हमारी आज़ादी के 75 वर्ष पूरे हो जाएँगे। इस विशेष अवसर को यादगार बनाने के लिए हमारे युवा साथियों को अभी से संकल्प लेना चाहिए। साथ ही हमें कोरोना को पराजित करने के लिए दो गज की दूरी और मास्क जरूरी जैसे संकल्पों का भी पालन करना होगा। तभी हम कोरोना से जंग जीतकर देश को विकास के पथ पर आगे ले जाने में सफल होंगे। छत्तीसगढ़ में कोरोना मरीजों की संख्या लगातार बढ़ती जा रही है। बीती रात तक प्रदेश में एक ही दिन में डेढ़ हजार से ज्यादा नए मरीज सामने आए। इस बीच रायपुर एम्स अस्पताल में बिलासपुर के सीपत थाना प्रभारी मानसिंह राठिया की आज सुबह मौत हो गई। उन्होंने कोरोना संक्रमण की पुष्टि के बाद चार दिन पहले एम्स में भर्ती कराया गया था। कल देर रात तक रायपुर जिले में छह सौ उनतीस नए मरीजों की पहचान की गई थी। वहीं दुर्ग जिले में एक सौ सत्तासी तथा राजनांदगांव और बिलासपुर जिले में छियासठ छियासठ नए मरीज सामने आए। इस तरह प्रदेश में अब कुल संक्रमित मरीजों की संख्या लगभग उनतीस हजार हो गई है। हालाँकि इनमें से करीब सोलह हजार मरीज स्वस्थ भी हो चुके हैं, जबकि सक्रिय मरीजों की संख्या बारह हजार छह सौ छियासठ है। कल रायपुर के खमतराई इलाके में आठ कोरोना मरीजों की मौत हो गई। इस घटना के बाद जिला प्रशासन ने कोरोना संक्रमित लोगों की पहचान के कार्य में और तेजी लाने के निर्देश दिए हैं। वहीं स्वास्थ्य कर्मचारियों को प्रभावित क्षेत्रों में कोरोना मरीजों के इलाज और बचाव के लिए हर संभव कदम उठाने को कहा गया है। वहीं राज्य सरकार ने कोरोना के बढ़ते मामलों को देखते हुए सभी जिलों में संचालित कोविड अस्पतालों में स्थानीय निजी अस्पतालों के डॉक्टरों की सेवाएँ लेने के संबंध में निर्देश जारी किया है। जिला कलेक्टर्स को कहा गया है कि वे इंडियन मेडिकल एसोसिएशन की स्थानीय इकाई के साथ बैठक कर निजी डॉक्टर्स की सेवाएँ लेने की व्यवस्था करें। जगदलपुर एयरपोर्ट का नामकरण बस्तर अंचल की आराध्य देवी दंतेश्वरी माई के नाम पर किया जाएगा। मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने बस्तर के जनप्रतिनिधियों की मांग पर सहमति जताते हुए ये बात कही। गौरतलब है कि प्रदेश के उद्योग मंत्री कवासी लखमा और बस्तर क्षेत्र आदिवासी विकास प्राधिकरण के अध्यक्ष लखेश्वर बघेल सहित बस्तर संभाग के सभी विधायकों ने इस संबंध में मुख्यमंत्री से मिलकर उन्हें एक ज्ञापन सौंपा। इस ज्ञापन को स्वीकार करते हुए मुख्यमंत्री ने कहा कि जगदलपुर एयरपोर्ट का नामकरण दंतेश्वरी माई के नाम पर किया जाएगा। उन्होंने बस्तर के विकास से संबंधित अन्य योजनाओं को भी जल्द से जल्द पूरा करने का आश्वासन दिया। साथ ही मुख्यमंत्री ने बस्तर में बोधघाट बहुउद्देशीय सिंचाई परियोजना के बचे हुए कार्यों को पूरा करने के लिए अनुपूरक बजट में आवश्यक धनराशि की व्यवस्था किए जाने की भी जानकारी दी।
प्रदेश के गृह मंत्री ताम्रध्वज साहू ने दुर्ग जिले के बाढ़ प्रभावित गांवों का दौरा किया। इस दौरान गृह मंत्री ने विभागीय अधिकारियों को बाढ़ प्रभावित क्षेत्रों में राहत और बचाव के लिए आवश्यक कदम उठाने के निर्देश भी दिए। गौरतलब है कि जिले में पिछले एक सप्ताह के दौरान हुई वर्षा के कारण शिवनाथ नदी का जलस्तर काफी बढ़ गया है। वहीं मोंगरा, सूखा नाला और घुमरिया जलाशयों में भी जलस्तर लगातार बढ़ रहा है। इन बांधों के गेट खोलने के कारण नदी के किनारे स्थित गाँव में बाढ़ का पानी प्रवेश कर गया है। गृह मंत्री ने बाढ़ प्रभावित पीपरछेड़ी, भोथली, आमटी और भानपुरी गाँवों का दौरा किया। बाद में पत्रकारों से चर्चा करते हुए उन्होंने कहा कि सभी प्रभावित क्षेत्रों में स्थानीय जनप्रतिनिधियों से चर्चा के बाद राहत के लिए आवश्यक कदम उठाए जा रहे हैं।
अभी लगातार दो दिन बारिश हुआ और उसमें काफी बाढ़ आया। नदी नाले पुल पुलिया डूब गया था, खेतों में पानी आ गया था, बस्ती में पानी आ गया था। तो मेरे विधानसभा क्षेत्र में कौन कौन से गाँव में क्या स्थिति है, नदी किनारे के जो गाँव हैं उसको देखने के लिए निकला हूँ और उन गाँव में बैठकर गाँव के किसानों से, सरपंच से, गाँव के जनप्रतिनिधियों से चर्चा कर रहा हूँ कि कितना बाढ़ से नुकसान हुआ है, क्या फसल का नुकसान हुआ है या कोई घर वर टूटा है, मवेशी है या आदमी है, ये सब का और अधिकारियों को लेके आया हूँ सभी विभाग के, एसडीएम से लेके हर विभाग के। तो उसमें आंकलन भी कर रहे हैं, जानकारी भी ले रहे हैं, निर्देश भी दे रहे हैं और स्वीकृत भी कर रहे हैं।
श्री साहू ने बाढ़ पीड़ितों को भरोसा दिलाया कि उनकी समस्याओं का जल्द से जल्द समाधान किया जाएगा। पिछले तीन दिनों से प्रदेश भर में हुई लगातार बारिश के कारण राज्य के विभिन्न जिलों में नदी नालों का जलस्तर बढ़ गया है। लगातार वर्षा के कारण कहीं-कहीं बाढ़ की स्थिति भी बन गई है। रायगढ़ जिले के विभिन्न स्थानों पर नदी नालों का पानी पहुँच जाने से प्रभावित लोगों को तत्काल सुरक्षित स्थानों पर पहुँचाया गया। वहीं निचले इलाकों के जलमग्न हो जाने से जनजीवन भी प्रभावित हुआ। रायगढ़ के कलेक्टर भीम सिंह ने नाव में बैठकर बाढ़ प्रभावित क्षेत्रों का दौरा किया। उन्होंने पत्रकारों को बताया कि जिले में 21 गाँव बाढ़ से प्रभावित हैं। वहीं बहुत ज्यादा प्रभावित 12 गाँव में स्थानीय लोगों को सुरक्षित स्थानों पर ले जाने की व्यवस्था की गई है।
पुसौर साइड जो है तकरीबन सोलह सत्रह गाँव हैं और इस साइड भी अभी बता रहे हैं इक्कीस गाँव प्रभावित, इसमें बारह गाँव में शिफ्ट किया जा रहा है, बाकी इक्कीस गाँव में है पानी भरा है, तो बारह गाँव को शिफ्ट कर रहे हैं, उसमें दो तीन गाँव बचे हैं, बाकी इन्होंने कर दिए हैं। और पुलिस और राजस्व और जनपद के सभी हमारे अधिकारी और कर्मचारी बहुत ही अच्छा काम कर रहे हैं। पूरी रात यहाँ काम किया है इन्होंने और लोकल बोट्स मैनेज करके अभी और भी बोट आ रही हैं, तो अभी तकरीबन जो है नाइन्टी परसेंट लोगों को इवैक्यूएट करा चुके हैं और बाकी को भी अभी जल्दी करा लिया जाएगा। अभी जो लेवल है वो भी थोड़ा सा कम होना चालू हुआ है बराज के ऊपर, तो ये जो लेवल है आगे इसको घटेगा ही।
उधर जांजगीर चांपा जिले में भी लगातार वर्षा के कारण निचली बस्तियों में पानी भर गया है। पिछले तीन दिनों से जिले के शिवरीनारायण स्थित शबरी पुल के ऊपर से पानी बह रहा है। इस वजह से बिलासपुर, सारंगढ़, बिलासपुर बलौदाबाजार और रायपुर से सड़क संपर्क टूट गया है। वहीं जिला प्रशासन और बाढ़ राहत दल के द्वारा प्रभावित लोगों को राहत शिविर में रखा गया है। 11 दिनों का गणेश पर्व अब अपने अंतिम चरण में पहुँच रहा है। कोरोना संकट के कारण इस बार गणेश पंडालों के आकार सीमित रखे गए हैं। वहीं बड़ी मूर्तियों के स्थान पर अधिकतम चार फीट की मूर्तियाँ स्थापित की गई हैं। गणेश पंडालों पर श्रद्धालुओं के दर्शन के दौरान भी दो गज की आपसी दूरी बनाए रखने की व्यवस्था की गई है। साथ ही लोगों से मास्क पहनने को भी कहा जा रहा है। इन सब के बावजूद गणेश पर्व का उत्साह किसी भी तरह से कम नहीं हुआ है। दुर्ग जिले के विभिन्न स्थानों पर पंडालों में स्थापित गणेश प्रतिमाओं के दर्शन के लिए हर दिन श्रद्धालु आ रहे हैं। वहीं आरती पूजन के समय आपसी दूरी का पालन भी किया जा रहा है। इस कड़ी में भिलाई के हुडको इलाके में गणेश पर्व पारंपरिक उल्लास के साथ मनाया जा रहा है। हुडको गणेश उत्सव समिति के अध्यक्ष धीरेन्द्र जोगेवार ने बताया कि इस बार हुडको क्षेत्र में केवल 21 स्थानों पर प्रतिमाएँ स्थापित की गई हैं। वहीं कोरोना संबंधी सावधानियों का पालन भी किया जा रहा है।
परंपराओं को मानते हुए इकतीस मूर्ति बैठाए हैं और जितनी मूर्तियाँ सब अलग अलग स्वरूपों की है, उससे अलग अलग स्वरूप का आभास होता है। मूर्ति बहुत ही सुरेख और सुंदर है और जो भी शासन के नियम हैं, टेम्परेचर लेना, हैंड वॉश, सैनिटाइजेशन और सोशल डिस्टेंसिंग, और सिर्फ मूर्ति डोनर लोगों को पंडाल के अंदर आने की अनुमति है और बाहर से सोशल डिस्टेंस से बाकी पब्लिक दर्शन करती है। हर वर्ष यहाँ कम से कम 10 से पंद्रह हज़ार प्रतिदिन दर्शनार्थी आते थे, वह घट के कम हो गए हैं, फिर भी दो हज़ार पंद्रह सौ कम करीब करीब दर्शनार्थी दिन भर में आ जाते हैं।
वहीं प्रदेश के अन्य जिलों में भी गणेश उत्सव के दौरान प्रशासन के नियमों का पालन करते हुए श्रद्धालुओं को दर्शन के लिए पंडालों में आने दिया जा रहा है। एक सितंबर को अनंत चतुर्दशी के दिन गणेश पर्व का समापन होगा। अंत में मुख्य समाचार एक बार फिर। मन की बात कार्यक्रम में प्रधानमंत्री ने देश के विकास में आत्मनिर्भर भारत अभियान को महत्वपूर्ण बताया। छत्तीसगढ़ में लगातार बढ़ रही है कोरोना मरीजों की संख्या। कल एक ही दिन में डेढ़ हजार से ज्यादा नए मरीज सामने आए। बस्तर की आराध्य देवी दंतेश्वरी माई के नाम पर होगा जगदलपुर एयरपोर्ट का नामकरण।
और प्रदेश के गृह मंत्री ने दुर्ग ज़िले के बाढ़ प्रभावित क्षेत्रों का किया दौरा। रायगढ़ और जांजगीर में भी बाढ़ के कारण निचले इलाके हुए जलमग्न। इसी के साथ ये समाचार बुलेटिन समाप्त हुआ। नमस्कार।